नमस्कार and welcome you all at IndoLogus. दोस्तों स्वागत है और आज का हमारा टॉपिक कुछ खास नहीं, मिसलिनियस क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक छोटा सा कोट यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं कि आपकी कामयाबी के पीछे सबसे मेहनत जो इंसान कर रहा है ना, सबसे ज़्यादा मेहनत वो आप खुद ही हैं। तो आप देखिए किस तरह से आप पाएंगे अपने सपनों को। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, what is a quick lime. देखिए जो क्विक लाइम होता है ना, इसको बोलते हैं हिंदी में बिना बुझा हुआ चूना। ओके, इसका आंसर है ऑप्शन बी, कैल्शियम ऑक्साइड। इसका साइंटिफिक नेम अभी देखते हैं क्या है। कैल्शियम ऑक्साइड इसको कहते हैं साइंस में, पेन ऑन कर लेता हूँ। कैल्शियम ऑक्साइड को कहते हैं सी ए ओ, और इसको जनरली हम जानते हैं क्विक लाइम या फिर बर्न्ट लाइम, यानी कि बिना बुझा हुआ चूना। It is commonly used in making of porcelain, ठीक है, प्रोक्लेन और ग्लास बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। And also preparing bleaching powder. Porcelain होता है आपका चीनी मिट्टी। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास कैल्शियम कार्बोनेट। इसका साइंटिफिक नेम है सी ए सी ओ थ्री। इसको जनरली uh, मतलब हम लोग जानते हैं चौक के नाम से, ये चौक होती है। Calcium carbonate is used as an antacid to relieve heartburn, ठीक है, या फिर इंडाइजेशन, यानी कि पेट में किसी को एसिड की प्रॉब्लम हो या फिर जलन हो रही हो, पेट में जलन होती है ना, हार्ट बर्न, उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। कैल्शियम क्लोराइड को देखें तो ये है सी ए सी एल टू, इसका साइंटिफिक नेम। इसकी और, और इसका प्रोडक्शन किया जाता है टू एक्टिवेट चारकोल, चारकोल को एक्टिवेट करने में करते हैं इसका इस्तेमाल हम। इसके साथ साथ used as an electrolyte in sports drink. हम आप लोगों पीते हो ना ग्लूकोज, ग्लूकोज के सब्स्टिट्यूट के रूप में जो आप लोग लेते हो वही होता है ना हमारा इलेक्ट्रोलाइट्स, उसमें भी हम किसका इस्तेमाल करते हैं, कैल्शियम क्लोराइड का इस्तेमाल करते हैं। लास्ट में देखते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसका साइंटिफिक नेम है हमारे पास C A O H two. It is also known as slaked lime. Slaked lime हमारा होता है, मतलब एक तरह से पाउडर शेप में होता है ये, और इसका इस्तेमाल हम करते हैं सीवेज ट्रीटमेंट के अंदर, पेपर प्रोडक्शन के अंतर्गत, साथ साथ फूड प्रोसेसिंग में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास the specific gravity of quartz. देखिए जितने भी भारत, भारत के जितने भी धरती पे तत्व हैं, मिनरल्स हैं, उन सब की ना एक, और हम हम सब की भी, हम जो ह्यूमंस हैं, एनिमल्स हैं, सबकी एक स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है। तो उसी तरह से एक बार ये साइंस का क्वेश्चन बना था कि स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ क्वार्ट्स क्या होती है, and the answer is option A two point six five. तो इसकी क्वार्ट्स की ग्रेविटी होती है। जो ये क्वार्ट्स है वो ये है हमारे क्रिस्टल फॉर्म में होता है जनरली क्वार्ट्स, और एक मिनरल है, ठीक है। और ये क्या है, ये मिनरल है एक। इसके साथ आप यहाँ पढ़ सकते हैं, इसमें कुछ खास नहीं है। यहाँ पे जो देखना है आपको ये है कि it is mainly composed of silicon dioxide, ठीक है। इसमें जो कंपोजिशन होता है वो सिलिकॉन डाइऑक्साइड का होता है। It is a second abundant minerals on the earth after feldspar. तो यहाँ पे आपके दो मिल गए कि सबसे ज़्यादा अबंडेंट मटेरियल कौन सा है धरती पर, वो है आपका फेल्डस्पर, और उसके बाद आता है हमारा क्वार्ट्स, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कोई जानकारी है एक्स्ट्रा।
कि स्पेसिफिक ग्रेविटी ग्रेविटी किसकी कितनी है। वाटर की ग्रेविटी होती है 1.0, ह्यूमस की होती है 1.2 से 1.5 के बीच में, क्ले की होती है 2.5, क्वार्ट्स की 2.65 हम देख चुके हैं, फेल्सपर की है 2.5 से 2.8, कैल्साइट की होती है 2.75, डोलोमाइट है 2.8 से 3.0। नेक्स्ट है हमारे पास, किस वर्ष में सविनय अवज्ञा आंदोलन पूरी तरह बंद कर दिया गया था? साइंस का क्वेश्चन था, मिसलेनियस क्वेश्चन होंगे हमारे, तो मिसलेनियस ही देखना है, जो जो इंपॉर्टेंट लगे मेरे को मैंने इसमें इंक्लूड कर लिए हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन पूरी तरह से, इस वर्ड पे याद रखिए, ये शब्द है पूरी तरह से कब समाप्त कर दिया गया? And the answer is option A, nineteen thirty four में इसको पूरी तरह समाप्त कर दिया गया था। इनिशियली इसको समाप्त कर दिया गया था नाइन इनिशियली इसको समाप्त कर दिया था नाइनटीन थर्टी वन में कर दिया था, गांधी इरविन पैक्ट की वजह से या फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेज में इसको हमने समाप्त कर दिया था। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट है हमारे Gandhi Irwin pact. The Bhaja caves are located in, and the answer is option B, ये महाराष्ट्र के पूना में स्थित हैं भाजा केव्स। इसको आप देख सकते हैं, भाजा केव्स कहाँ पे स्थित हैं हमारी? महाराष्ट्र के पूना में स्थित हैं। और ये 22 रॉक कट केव्स की स्थापना है एक तरह की, जो कि सेकंड सेंचुरी में बनाई गई थी पूना के अंतर्गत। And the caves are 400 feet above the village of Bhaja. ठीक है, भाजा विलेज से 400 फीट की ऊंचाई पर इनको बनाया गया है और ये एक इंपॉर्टेंट एंशिएंट ट्रेड रूट के बीच में था। ठीक है, जो और जो व्यापारी थे वो कहाँ से आते थे? अरेबियन सी से आते थे, ईस्टवर्ड इनटू डेक्कन प्लेट्यू। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे, ये देखिए आप फोटो, ये है आपकी भाजा केव्स, एक फ़ोटो यहाँ पर, ये याद रहेगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में 1888 में जॉर्ज यूले राष्ट्रपति बने थे? And the answer is option B. ठीक है, इलाहाबाद के अधिवेशन हो रहा था जब ये जॉर्ज यूले भारत के पहले अंग्रेज, ठीक है, मतलब first non Indian to hold that office, मतलब पहले अंग्रेजी बोल सकते हैं इनको हम। क्वेश्चन किसी तरह से आ सक, किसी भी तरह से आ सकता है क्वेश्चन कि जो भारत के पहले अंग्रेज कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने थे, तो वो जॉर्ज यूले थे 1888 में। निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत के योजना आयोग की स्थापना की गई थी? And the answer is option C, 1950। ये भूलना नहीं है आपको, 1950 मार्च में इसकी स्थापना की गई थी और इसके हेड थे जवाहरलाल नेहरू। निम्नलिखित में से किस वर्ष लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया था? And the answer is option A, 1931 में इसको किया गया था। और सीरीज़ है 1930 में पहला, सेकंड में, सेकंड 31 में और दूसरा 32 में।
जो पहला था ये फेल रहा, दूसरा भी फेल रहा और तीसरा भी फेल रहा। ये थे अंग्रेज। लेकिन जो आपको याद रखना है, 1930 में कांग्रेस ने हिस्सा नहीं लिया, इसमें हिस्सा नहीं लिया, इस वाले में कांग्रेस ने हिस्सा लिया था, ठीक है। ये तो थी हिस्से वाली बात। तो 30, 31, 32 में तीनों में हिस्सा लिया अंबेडकर जी ने, ठीक है। पहले में कुछ हासिल नहीं हुआ क्योंकि कांग्रेस ने इसमें हिस्सा नहीं लिया था। दूसरे में मतलब 1931 में गांधी जी गए थे कांग्रेस की तरफ से, लेकिन 1931 में जब हमारा सेकंड गोलमेज सम्मेलन हो रहा था लंदन के अंतर्गत, लंदन में जब हो रहा था, तो जो वहाँ पर अंग्रेज़ थे उन्होंने रख दिया सबके सबके लिए एक प्रस्ताव रख दिया, वो था कम्युनल रिप्रेजेंटेशंस का, एससी के लिए अलग, एसटी के लिए अलग, वुमेंस के लिए अलग, ठीक है, और जो लेबर्स हैं उनके लिए अलग, इस तरह का प्रस्ताव रखा था। तो गांधी जी इस चीज़ को बिल्कुल रुष्ट हो गए कि भाई ये नहीं चलेगा, ठीक है, और गांधी जी वापस आ गए, सेकंड गोलमेज सम्मेलन ख़राब हो गया। ओके, यही थी गोलमेज की कहानी। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। गांधी अटेंडेड दिस मीटिंग, और ये एकमात्र सेशन था जो गांधी ने अटेंड किया था। Failed because of communal representation, और ये हुआ था लंदन में। निम्नलिखित में से कौन मवेशियों की एक स्वदेशी डेयरी नस्ल है, मतलब जो कि हमारी भारतीय नस्ल है, ठीक है। इसका आंसर है ऑप्शन ए रेड सिंधी। इसके अलावा अगर हम देखें रेड सिंधी के अलावा हमारे पास इंडिजिनस कैटल में कौन कौन सी ब्रीड्स हैं, वो है साहिवाल, रेड सिंधी, गिर, राठी, ठीक है। ये मेन नस्ल है भारत की। ये देखिए फ़ोटो, ये है रेड सिंधी काउ, और ये अच्छी, बहुत अच्छी क्वांटिटी में दूध देती है। कौन सा जैव उर्वरक है? And the answer is option B Azospirillum, ठीक है। ये एक जैव उर्वरक है और it is defined as product containing living micro organism. जितने भी जैव उर्वरक होते हैं ना, उनके अंतर्गत क्या पाया जाता है, एक जिंदा माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाया जाता है, जिसकी वजह से वो जो बैक्टीरिया होते हैं या फिर जो नेगेटिविटी होती है ना मिट्टी की, वो उसको खा जाते हैं जा कर के और उसको उपजाऊ बनाते हैं, ठीक है। इसके बारे में बढ़ते हैं आगे, और इसके बारे में एक फ़ोटो था, इसको आप देख सकते हैं कि जो जैव उर्वरक है ये सिर्फ छः रुपये में मिल जाता है, जबकि जो हम बायो फर्टिलाइज़र कॉस्ट कितना था इसका टू एट्टी रुपीज़, और लिक्विड के फॉर्म में छः रुपये में मिल जाता है। और जो हम नॉर्मल ख़रीदते हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं। सरकार भी इसको इम्प्रूव मतलब सपोर्ट कर रही है। इंक्रीज़ यील्ड लिखा हुआ है ना, यील्ड, यील्ड मतलब होता है उत्पादन। उत्पादन में अगर हम बायो फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं तो 15 से 20% की वृद्धि हो जाती है, ठीक है। राइजोबियम बैक्टीरिया का इस्तेमाल भी किया जाता है। यहाँ पे दो वर्ड याद रखेंगे आपकी, राइजो ये एजोस्पेरिलम बैक्टीरिया है, ठीक है, और फॉस फॉस्फो बैक्टीरिया है, एजोस्पेरिलम है, राइजोबियम बैक्टीरिया है। ये इंक्रीज़ करते हैं, किस उत्पादन को इंक्रीज़ करते हैं और साथ साथ प्रतिरोधक क्षमता देते हैं ड्राउट और ड्राउट के ही खिलाफ, मतलब सूखा अगर पड़ रहा है ना तब भी ये जो हम लोग बायो फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं उसमें हेल्प करता है। ओके, नेक्स्ट, ट्रक खेती संबंधित है किससे? ये है वेजिटेबल्स, और इसके बारे में यहाँ पे देख सकते हैं कुल मिला के साइंस है कि खासकर यूरोपियन कंट्रीज़ जो है ना, वहाँ पे इस तरह की खेती की जाती है। और बड़े लेवल पर, मतलब बड़े लेवल पर किसी भी उत्पादन को, सब्जी को उगाना एक स्पेसिफिक रीजन में बड़े लेवल पर, जैसे यहाँ पे सिर्फ बड़े खेती उगाई जा रही है, तो जो बड़े लेवल पर एक ही खेती करी जाती है ना, उसको कहते हैं ट्रक खेती। नेक्स्ट है हमारे पास, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत में दहेज निषेध अधिनियम पारित किया गया? And the answer is option B, 1961 में किया गया था। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन अधिनियम ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया? And the answer is option B, इसका था हमारा तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी टू, ठीक है। और हमारे डीपीएसपी आर्टिकल 40 डीपीएसपी में इसको बताया गया है, और थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम भारत में अभी लागू है, ठीक है। ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद, ये तीन स्तर हैं। अमेंडमेंट था 1992 का। और ये कुछ इंपॉर्टेंट कमिटीज़ हैं जो पंचायती राज संस्था से रिलेटेड बनी हैं। पहली है आपकी 1957 में बलवंत राय मेहता कमेटी। इसके अलावा 1997 में बनी आपकी अशोक मेहता कमेटी, 1985 में जीवी के राव समिति, 1986 में एल एम सिंघवी, 1988 थुंगर समिति समिति और 1988 में बनी आपकी गाडगिल समिति। ये सीरीज़ है और आपको ये याद करनी है अच्छे से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से किसने 1979 में मोरारजी देसाई को भारत के प्रधानमंत्री के रूप में प्रतिस्थापित किया? And the answer is option B, Chaudhary Charan Singh. और ये पहले व्यक्ति थे जो जिन्होंने कांग्रेस को पीछे किया था और ये जनता पार्टी के थे। He was known as champion of India's peasants, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप इसको याद रखेंगे। स्टेट चीफ इलेक्शन कमिश्नर को किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? इसका आंसर हो गया ऑप्शन ए, गवर्नर के द्वारा करते हैं अपॉइंट, ठीक है। इसी तरह से सेंटर की बात होती तो फिर कौन हो जाती? राष्ट्रपति हो जाती। उपार्जित लक्षणों की वंशागति यानी कि the theory of inheritance of acquired characters, ये प्रोपाउंड की गई थी बाय जे बी लेमार्क के द्वारा। आपको इस फैक्ट याद रखना है बस। किसे बदलकर घर्षण को कम किया जा सकता है? नॉर्मल सी बात है कि अगर रोलिंग टू स्लाइड, इससे तो घर्षण बढ़ेगा, ठीक है। डायनामिक टू स्टैटिक, ये तो कुछ है ही नहीं। लेकिन अगर किसी चीज़ को हम स्लाइड कर रहे हैं और उसको हम रोल करने लगे, ठीक है, किसी को हम ऐसे उठा उठा के पटक रहे थे, ऐसे ऐसे कर रहे थे, ऐसे करने के बजाय किसी को हम ऐसे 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 कर लें, मतलब रोल कर दें, तो उसमें घर्षण ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये था इसका sense. And the B is B is the answer, ये आप पढ़ लेंगे, वही जो मैंने बताया।
पेनिसिलिन का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है किसके द्वारा? Option C is the answer, penicillin एक एंटीबायोटिक है, ठीक है। और treatment infection caused by bacteria, treat infection, इसमें जो अगर किसी को बैक्टीरिया से इन्फेक्शन हो गया है तो उसके ट्रीटमेंट में पेनिसिलिन का इस्तेमाल किया जाता है। और बॉडी के अंदर इसका एक्सक्रेशन होता है, इसका स्राव होता है किडनीज के द्वारा। फोटोफोबिया क्या है? And the answer is option B, abnormal intolerance of light. और ये होता किसकी वजह से है? रीज़न है इसका excessive wearing of contact lenses, ठीक है। अगर कोई कॉन्टैक्ट लेंसेज को एक्स्ट्रा यूज़ करता है, पहनता है, ठीक है, आंखों पे लगाता है तो हो जाता है। या फिर poor fitting of contact lenses, ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आपको लेंस फिट नहीं हो रहे हैं फिर भी आप लगा रहे हो, तो आपको हो सकता है photophobia. The R H factor refers to, ये क्या है? इसका आंसर हो गया हमारा ऑप्शन बी, ये एक प्रकार का प्रोटीन सब्सटेंस है जो कि कुछ लोगों के ब्लड में पाया जाता है। और आर एच की खोज हुई थी एक रीसस नामक बंदर के नाम, बंदर के अंदर से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following vitamin is stored in liver. Liver के अंतर्गत कौन सा विटामिन है जो स्टोर होता है? इसका आंसर हो गया ऑप्शन बी, ठीक है। कुछ विटामिन के बारे में देख लेते हैं, जैसे वाटर सॉल्यूबल विटामिन होते हैं और कुछ होते हैं फैट सॉल्यूबल विटामिन। जो वाटर सॉल्यूबल विटामिन हैं उसमें आगे आपके मतलब बी की जितनी भी कैटेगरी होंगी ना वो सारी उसमें आएंगी। एक्सेप्शन है हमारे पास विटामिन सी का। वहीं फैट सॉल्यूबल की बात करते हैं तो ए डी ई के, इसकी ट्रिक भी है कीड़ा, के ई डी ए, मतलब कि कीड़ा जो होता है ना, कीड़ा चलने वाला कीड़ा, रेंगने वाला कीड़ा, वही कीड़ा ए डी ई के। लेकिन जो हमारा क्वेश्चन बनता है वो बनता है विटामिन बी वन को कहते हैं थाइमीन, बी टू है राइबोफ्लेविन, बी थ्री हो गया नियासिन, बी फाइव हो गया, बी फाइव हो गया पेंटोथेनिक एसिड, बी सिक्स है पायरो, पायरिडॉक्सिन, बी सेवन है biotin, B nine folic acid, B twelve cobalamin. वहीं विटामिन सी का नाम होता है ascorbic acid. Fat soluble vitamin को देखें तो विटामिन ए है रेटिनॉल्स, विटामिन डी है कैल्सीफेरॉल, ई को बोलते हैं टेको, टोकोफेरॉल, और विटामिन के का नाम लिखा हुआ नहीं है। होमवर्क दे दूं या बता दूं? बता देता हूँ। इसका नाम होता है फ्लॉक्विनॉन, ठीक है, फ्लॉक्विनॉन के का नाम है। मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी कौन सी होती है, है ना? हड्डी की बात नहीं हुई है, मसल की बात हुई है। And the answer is option A sartorius, इसका आंसर है। रिफ्लेक्स एक्शन, जो किसी भी आप मान लो किसी ने आपको चाटा अचानक से उठाया और आप भी तुरंत उसको उठा कर चाटा धर देते हो, तो ये जो आपका रिफ्लेक्स एक्शन होता है इसको कंट्रोल करता है कौन? हमारा स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे ना, ये जो पोर्शन है हमारा पूरा, ये है स्पाइनल कॉर्ड, और ये कनेक्ट होता है हमारा इस जगह से, मतलब इस जगह पर दिमाग से कनेक्ट होता है हमारा। ये ब्रेन के कुछ पार्ट देख सकते हैं, एनाटॉमी ऑफ द ब्रेन.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, पार्श्विक अस्थि parietal bone is situated in, ये शरीर के किस भाग में होती है? इसका आंसर है ऑप्शन ए, ये स्कल में होती है हमारी, ठीक है। स्कल का फोटो आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये रही हमारी पेरिटल बोन, जो मेन बोन है हमारे हेड के अंदर वो होती है कौन सी? पेरिटल बोन। सामने वाली का नाम तो आपको पता ही है, फ्रंटल बोन। इसके अलावा आपकी ये छोटी सी हड्डी होती है आँख के जस्ट पीछे, ठीक है, ये होती है हमारी स्पेनॉइड बोन। नीचे की तरफ है हमारा टेम्पोरल बोन और पीछे की तरफ नीचे है जिसको छोटा दिमाग बोलते हो आप लोग, इसी के अंदर होता है, इसी हड्डी के पीछे की तरफ नीचे की तरफ होता है छोटा दिमाग, ऑक्यूपिटल बोन इसको बोलते हैं। और एक होती है हमारी आँख के अंदर की तरफ ये छोटी सी हड्डी होती है, इसको बोलते हैं ethmoid bone. Got it. Next है हमारे पास scapula bone is situated in, इसका आंसर है ऑप्शन डी, ये अपर बैक में हमारी होती है। इसको आप ध्यान से देखेंगे, एक काम करो ना, आप जैसे आप लोग अपने शोल्डर्स को आगे पीछे करते हो, ऊपर नीचे करते हो, तो जो पीछे की तरफ हड्डी ऊपर नीचे होती है ना हिलने वाली, वही है आपकी स्केपुला बोन, यानी कि जो पीछे वो पीली पीली दिख रही है वही वाली आपकी कौन सी है, स्केपुला बोन है। और ये जो आप प्यारी प्यारी बच्चियाँ गर्ल्स हैं, ये सारी बोलते हैं ना, ये आपकी ब्यूटी बोन, ब्यूटी बोन को बोलते हैं क्लेविकल बोन, जो पीछे आपकी हड्डी है वो है स्केपुला। और हाथ की आपकी लंबी वाली हड्डी का नाम होता है ह्यूमरस बोन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास नीलामी या गतिशील मूल्य निर्धारण बाजार किसके द्वारा, किसके उदाहरण हैं? इसका आंसर है option A B to B, यानी कि business to business. B to C होता है business to consumer, business to government last वाला। मतलब नीलामी और गतिशील मूल्य ये किसके द्वारा निर्धारित किए जाते हैं, किस मतलब किस बाजार की बात चल रही है, ये हमारे option A business to business, जो हमारी मार्केट होती है ना उसमें चीज़ें ऑक्शन और डायनामिक प्राइसिंग वहाँ की बात हो रही है। नेक्स्ट है Davis Cup is related to which game, and the answer is option B, ये हॉकी है, ठीक है, hockey. Distance of marathon race क्या है डिस्टेंस मैराथन रेस का? अच्छा, डेविस कप के बारे में ना एक हिस्ट्री है कि ये सबसे पुराना कप है, ठीक है, फीफा से भी पुराना कप जो सबसे पहले खेला जा रहा था ना वो है हमारा डेविस कप, ये फैक्ट याद रखना आप। Distance of marathon race 42.195 इसका फुल डिस्टेंस है। और यहाँ होता है हमारा वीडियो का एंड। होप सो आप लोगों को अच्छा लगा हो, अगर अच्छा लगे तो छोटा सा काम कमेंट कर देना अच्छे अच्छे से, लाइक तो आप करोगे भी नहीं मुझे पता है, लेकिन अच्छा लगे तो कर देना, ठीक है। शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर लेना अच्छे से। Thank you.